बाबा सूरजपाल को लेकर बहुत बड़ा दावा सामने आया है। आप गहे थे हो? क्या करता था बाबा? वो लेडी जो को हीमो टाइप करता था। लेडी जी बुलाता था। उसके किस तरीके से करता था है। लब कि जो सुन्दर लड़किया होती उसको वो अंदर रखता था और जो होती थी भार जैसे की मतलब खून निकल उता था उनको बेचता था गसीरता था तो उसमें उनको खून निकलता था अंदर गसीडता था, क्यों गसीडता क्यों था, अच्छी नहीं थी, जो अच्छी नहीं होती उनको गसीडता था, और जो अच्छी होती उनको अंदर ले जाता, उसकी जो सेवादार होती थी, वो महिलाई होती थी, तो ये काम महिलाई करती थी, महिलाई, सब कुछ करती थी, नाना दिलाना कपड़े दोना सब कुछ मेलाय करती थी अचा बाबा को महिलाई नेलाती थी हाँ सब महिलाई नेलाई और केते हैं कि बाबा कोई मोहनी मिद्रा का इस्तेमाल करता था महिलाई को रिजाने के लिए ऐसा कुछ होता था हाँ होता था वो तो उत्र परशाद था, कुछ परशाद में देऊए वा राखर णडेते था राखर, थैजं रजने जाते था साधर, और परशाद में देऊ, कि परशाद में देते है ? वो, मैला रे संतलती थैं यह तो बहुआना है बहुआना है जो आपने ले सब कुछ करते हैं ऐसे बोलती थे हाथरे सत्संग का एक वीडियो वाइरल हो रहा है इस वाइरल वीडियो में कुछ पुलिस वाले भी दिखाई दे रहे हैं जिसमें पुलिस वाले प्रवच्चन सुनने में लीन दिखाई पड़ रहे हैं पुलिस वाले बकाईदा हाथ जोड़े खड़े हैं ये वाइरल वीडियो हाथ से से पहले का बताया जा रहा है आप देखे जिन पुलिस वालों की ओपर जिम्मेदारी थी वहाँ पर विवस्था को बनाये रखने की लोगों को सुरक्षित वहां से निकालने की वो पुलिस व प्राइन पर बाबा के वकील एपी सिंग का बहुत बड़ा दावा सामने आया है एपी सिंग के माने तो हातरस में भगदर के पीछे साजिश थी भगदर मचाने वाले लोग अच्छानक आये थे हाफ पैंड पहने 10 चे 15 लोगों ने भगदर मचाई थी भगदर मचाने वाले शराप के नशे में थे ये तमाम बाते कही गई हैं बाबा के वकील एपी सिंग की तरब से. आपको बताते चलें कि सीम जोग्या दितनात ने भी इस बात का अंदेश्वा जताये था कि भगदर की पीछे साजिश हो सकती है. सीम ने क्या कहा था अंदेश्वा जताते हुए वो भी सुनवाते हैं आपको. पीछे फीड़ गई और इसी के बाद वे एक दूसरे के ओपर चड़ते गए. घटना घटी तो यह है तो इसके पीछे हादसा नहीं तो साजिश किस की है? कौन इसके पीछे हैं? इन सभी पहलों को लेकर के राज्जे सरकार ने तैय किया है कि हम इसका एक जूडिशन इंपवारी भी करवाएंगे. इस पूरी घटना के तहम ने जाकर के जो भी इसके लिए दोस्री होगा, उन्हें इसकी सजा देना.